मोहाली और चंडीगढ़ सीमा पर प्रदर्शन कर रहे किसानों और पंजाब के सरकार के बीच सहमति बन गई है। बीते दिन यानी 17 मई को 23 किसान संगठनों ने अपनी मांगों को लेकर चंडीगढ़ कूच कर दिया था। पुलिस ने मोहाली चंडीगढ़ सीमा पर उन्हें रोकने की कोशिश की थी, जिसके बाद किसानों ने वहीं धरना शुरू कर दिया था। ट्रैक्टर ट्रॉली में राशन, बिस्तर, पंखा, कूलर के साथ आए किसानों का कहना था कि अगर उनकी मांगें नहीं मानी जाती हैं तो वे दिल्ली जैसा प्रदर्शन करेंगे। किसानों की मांग थी कि धान की बुआई के लिए 8 घंटे बिजली मिले, धान की खेती 18 जून की जगह 10 जून से शुरू करने का आदेश दिया जाए, चिप आधारित बिजली मीटरों पर रोक लगे, पिछली सरकार की तरह 2 लाख के कृषि कर्ज की माफी हो, तापमान बढ़ने से गेहूं की उपज को हुए नुकसान के लिए 500 रुपए प्रति क्विंटल मुआवजा भी दिया जाए। इसके अलावा मक्का, बासमती और मूंग के लिए एमएसपी तय करने की अधिसूचना भी जारी की जाए। किसानों के प्रदर्शन को मुख्यमंत्री भगवंत मान ने गैर जरूरी और अनचाहा बताया था। 17 मई को उन्होंने किसान यूनियनों को नारेबाजी बंद करने और पंजाब में गिरते जल स्तर को थामने के लिए राज्य सरकार का सहयोग करने के लिए कहा था। हालांकि 18 मई को यही मुख्यमंत्री भगवंत मान प्रदर्शनकारी किसानों से मिलते हैं। मुलाकात के बाद किसानों ने कहा कि सरकार उनकी ज्यादातर मांगों पर राजी हो गई है, इसलिए धरना खत्म किया जा रहा है। दूसरी सुर्खी आई चेन्नई से। सीबीआई ने 17 मई को देर रात कांग्रेस सांसद कार्ति चिदम्बरम के करीबी भास्कर रमन को गिरफ्तार कर लिया। रमन की गिरफ्तारी से पहले सीबीआई ने कार्ति चिदम्बरम के घर और ऑफिस समेत 9 ठिकानों पर रेड भी की थी। गिरफ्तारी और छापेमारी की ये कार्रवाई घूस लेने और भ्रष्टाचार के आरोप में हुई। पूर्व गृह मंत्री पी चिदम्बरम के बेटे और कांग्रेस सांसद कार्ति पर आरोप है कि उन्होंने चीनी कामगारों को गैरकानूनी ढंग से वीजा दिलाने में मदद की और इसके लिए रिश्वत ली। सीबीआई का आरोप है कि यूपीए सरकार के दौरान 2010 से 2014 के बीच कार्ति ने 250 चीनी नागरिकों को वीजा दिलाया, जिसके बदले उन्होंने 50 लाख रुपए की रिश्वत ली। ये चीनी नागरिक पंजाब के मनसा स्थित तलवंडी साबो पावर प्लांट में काम करने आए थे। चीनी company Shandong electric power construction corp इसका काम देख रही थी। इंडिया टुडे में छपी खबर के मुताबिक प्रोजेक्ट तय वक्त से पीछे चल रहा था। कार्रवाई से बचने के लिए कंपनी अतिरिक्त चीनी कर्मचारियों को वहां लाना चाहती थी। कार्ति पर आरोप है कि उनके कहने पर गृह मंत्रालय ने अपनाई अप्लाई करने के एक महीने के भीतर वीजा दे दिया था। इसके बदले कार्ति को पैसे मिले थे। आईएनएक्स मीडिया केस की जांच के दौरान भी सीबीआई को 50 लाख रुपए के लेन देन का पता चला था। आईएनएक्स मीडिया केस में भी कार्ति के खिलाफ जांच चल रही है। आरोप है कि ये वही 50 लाख हैं जो चीनी कर्मचारियों को वीजा दिलाने के बदले गैर कानूनी ढंग से मिले थे। सीबीआई ने इस मामले में कार्ति चिदम्बरम, भास्कर रमन, तलवंडी साबो पावर लिमिटेड, विकास मखारिया और बेल टूल्स लिमिटेड मुंबई के खिलाफ केस दर्ज किया है। सीबीआई की कार्रवाई पर कार्ति चिदम्बरम ने ट्वीट कर प्रतिक्रिया भी दी। क्या कहा उन्होंने?
यह यानी सीबीआई की छापेमारी कितनी बार हुई, मैं गिनती भूल गया हूं, इसका रिकॉर्ड होना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ BJP प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने कांग्रेस पार्टी पर भ्रष्टाचार और राष्ट्रीय सुरक्षा के साथ खिलवाड़ का आरोप लगाया। सुनिए।
किस प्रकार से कार्ति चिदम्बरम की कंपनी में पैसे दिए गए चाइना के 250 से अधिक लोगों को वीजा दिलवाने की एवज में, ये वीजा वसूली का एक नया किस्सा सामने आया है। इससे पहले भी चाहे वो आईएनएक्स मीडिया केस हो, चाहे वो एयरसेल मैक्सिस केस हो, जहां पर चार्जशीट फाइल हो चुकी है, किस प्रकार से एफआईपीबी को फैमिली इंटरेस्ट प्रमोशन बोर्ड बनाकर किस प्रकार से पैसे वसूले गए और अवैध रूप से ये पैसे लिए गए, इसका मॉडल देश के सामने पहले ही आ चुका है।
भारतीय नौसेना और डीआरडीओ ने आज ओडिशा के समुद्र तट पर हेलीकॉप्टर के जरिए स्वदेशी नौसैनिक एंटी शिप मिसाइल का सफलतापूर्वक पहला उड़ान परीक्षण किया। टेस्टिंग के दौरान मिसाइल ने अपने सभी टारगेट पूरे किए। यह भारतीय नौसेना के लिए पहली स्वदेशी रूप से विकसित हवा से लॉन्च की जाने वाली एंटी शिप मिसाइल प्रणाली है। मिसाइल के सफल परीक्षण पर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने डीआरडीओ और भारतीय नौसेना को बधाई दी। कहा कि भारत ने मिसाइल सिस्टम के स्वदेशी डिजाइन और विकास में उच्च स्तर की क्षमता हासिल की है। अगली सुर्खी में बात इस्तीफों की। शुरुआत हुई गुजरात से। सुबह करीब साढ़े दस बजे गुजरात कांग्रेस के कार्यकारी अध्यक्ष हार्दिक पटेल ने पार्टी के सभी पदों से इस्तीफा दिया। लंबे समय से कांग्रेस से नाराज थे, लगातार राज्य के नेताओं और हाईकमान पर सवाल खड़े कर रहे थे। उन्होंने इस्तीफे की जानकारी अपने ट्विटर हैंडल पर दी। लिखा, आज मैं हिम्मत करके कांग्रेस पार्टी के पद और पार्टी की प्राथमिक सदस्यता से इस्तीफा देता हूं। मुझे विश्वास है कि मेरे इस निर्णय का स्वागत मेरे सब साथी और गुजरात की जनता करेगी। मैं मानता हूं कि मेरे इस कदम के बाद मैं भविष्य में गुजरात के लिए सच में सकारात्मक रूप से काम कर पाऊंगा। उन्होंने ट्वीट के साथ एक पत्र भी शेयर किया। कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी को संबोधित इस पत्र में हार्दिक ने लिखा कि दुख होता है जब हम जैसे कार्यकर्ता अपनी गाड़ी से अपने खर्चे पर दिन में 500-600 किलोमीटर दूर जनता के बीच जाते हैं और फिर देखते हैं कि नेताओं का ध्यान दिल्ली से आए नेता को चिकन सैंडविच समय पर मिलने पर ज्यादा है। इसके अलावा हार्दिक ने धारा 370, जीएसटी, सीएए, एनआरसी और राम मंदिर पर कांग्रेस पार्टी के रुख को लेकर निशाना साधा। लिखा कि शीर्ष नेतृत्व का बर्ताव जनता के प्रति ऐसा है जैसे गुजरात और गुजरात के लोगों से उन्हें नफरत हो। गुजरात विधानसभा चुनाव में हम जानते हैं कुछ ही महीने बचे हैं। माना जा रहा है कि हार्दिक BJP के साथ जा सकते हैं। उनके इस्तीफे पर प्रतिक्रिया देते हुए कांग्रेस के गुजरात प्रभारी रघु शर्मा ने इसे अवसरवादी राजनीति बताया और कहा कि हार्दिक लगातार BJP के संपर्क में थे। सुनिए।
राजनीति है, बेईमानी की राजनीति है, धोखाधड़ी की राजनीति है। अपने आप को किसी भी पॉलिटिकल सिस्टम से आप ऊपर रखो। अभी पांच राज्यों के चुनाव में तो स्टार प्रचारक BJP को गाली दे रहे थे यूपी में, उत्तराखंड में, और बाकी पंजाब में। अब रातों रात क्या हुआ, ये जो चिट्ठी जारी की है ये उनकी ड्राफ्टिंग ही नहीं है, ये तो दस्तखत किए हैं उन्होंने। वो अपने केसेस विड्रॉ करवाने के लिए पिछले छह महीने से भारतीय जनता पार्टी के टच में थे। तो ये अवसरवाद की राजनीति है और कुछ नहीं है इसके अलावा।
इस्तीफे की अगली खबर आई दिल्ली से। दिल्ली के उपराज्यपाल अनिल बैजल ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। बैजल ने इस्तीफे के पीछे निजी वजहें बताई। उन्नीस सौ छियानवे बैच के आईएएस अनिल बैजल दिसंबर 2016 में दिल्ली के उपराज्यपाल बने थे। अपने पांच साल चार महीने के कार्यकाल के दौरान बैजल दिल्ली सरकार के साथ टकराव की वजह से चर्चा में रहे। दिल्ली के बाद अगला इस्तीफा उत्तराखंड से आया। विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी की ओर से मुख्यमंत्री उम्मीदवार रहे कर्नल अजय कोठियाल रिटायर्ड। उन्होंने पार्टी छोड़ दी। उन्होंने अपना इस्तीफा पार्टी संयोजक अरविंद केजरीवाल को भेजा। इस्तीफे में कर्नल कोठियाल ने लिखा कि मैं पूर्व सैनिकों, बुजुर्गों, महिलाओं और युवाओं की भावनाओं को ध्यान में रखकर पद से त्याग पत्र दे रहा हूं। कर्नल अजय कोठियाल गंगोत्री सीट से विधानसभा चुनाव में भी उतरे थे और तीसरे नंबर पर रहे थे। इस्तीफे की चौथी खबर आई राजस्थान से। राजस्थान युवा कांग्रेस के अध्यक्ष और डूंगरपुर से विधायक गणेश घोगरा ने विधायक पद से इस्तीफा दिया। इस्तीफे की वजह बताते हुए गणेश ने लिखा कि सत्तारूढ़ पार्टी का विधायक और युवा कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष होने के बाद भी स्थानीय प्रशासन उनकी बातें नहीं सुन रहा और उन्होंने अपना इस्तीफा मुख्यमंत्री को संबोधित किया। हालांकि प्रति भेजी है विधानसभा अध्यक्ष को। विधायकी से इस्तीफा देना होता है तो विधानसभा अध्यक्ष को प्रति भेजनी होती है। आखिरी सुर्खी में बात gyanvapi masjid को चल रहे विवाद की। varanasi court में आज भी मामले की सुनवाई होनी थी, लेकिन वकीलों की हड़ताल की वजह से इसे टाल दिया गया। सुनवाई की अगली तारीख अभी नहीं आई है। हालांकि याचिकाओं का आना लगातार जारी रहा। लोकल कोर्ट में एक आवेदन दाखिल कर मस्जिद के भीतर वजूखाने के नीचे की दीवार तोड़ने की मांग की गई। इस मामले में हिंदू पक्ष के वकील विष्णु जैन ने कोर्ट में आवेदन दिया। इसमें उन्होंने दीवार तोड़े जाने के साथ वहां जाने की इजाजत भी मांगी। इसके अलावा यूपी सरकार ने भी एक आवेदन दिया है। इसमें मस्जिद के भीतर तालाब की मछलियों के संरक्षण की मांग की गई। दूसरी तरफ gyanvapi और दूसरी मस्जिदों पर विवाद के बीच All India Muslim Personal Law Board यानी AIMPLB ने मुस्लिम पक्ष की कानूनी मदद के लिए एक लीगल कमेटी बनाने की घोषणा की। ये कमेटी gyanvapi और अन्य मस्जिदों से संबंधित सभी मामलों की विस्तार से समीक्षा करेगी ताकि उसी के आधार पर आगे की कानूनी लड़ाई लड़ी जा सके। बोर्ड ने कहा कि अगर जरूरी हुआ तो इस मामले को लेकर एक शांतिपूर्ण जन आंदोलन भी शुरू किया जा सकता है। बोर्ड ने यह भी कहा कि जिस भी मुस्लिम धार्मिक स्थल पर विवाद खड़ा किया जा रहा है उसमें बोर्ड किसी भी मामले में सीधे पक्षकार नहीं बनेगा, लेकिन मुस्लिम पक्ष की कानूनी मदद करेगा। कोर्ट कचहरी के बाद अब बात राजनीति की। gyanvapi masjid मामले पर समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष Akhilesh Yadav ने पहली बार टिप्पणी की। आजमगढ़ में Akhilesh Yadav ने कहा कि gyanvapi मामले को BJP और उनकी विचारधारा के लोग जबरदस्ती उठा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के पुराने आदेश को पढ़ें तो पता चलेगा कि इस तरह के मामलों को नहीं उठाया जा सकता।
जो gyanvapi masjid का मामला है, जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी या भारतीय जनता पार्टी के विचारधारा के समर्थक लोग हैं, उनको कम से कम सुप्रीम कोर्ट के या पुराने जो फैसले हैं उन पे जाकर के देखना चाहिए। कोई भी आप मसला इस तरह का नहीं उठा सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी बिना सरकार के इशारे के ये सवाल नहीं उठाया जा सकता था। ये जानबूझ करके भारतीय जनता पार्टी कर रही है।
बसपा प्रमुख Mayawati ने भी Gyanvapi मसले को लेकर BJP पर निशाना साधा। Mayawati ने कहा कि महंगाई, बेरोजगारी जैसे मुद्दों से ध्यान बटाने के लिए BJP और उसके सहयोगी संगठन लगातार धार्मिक स्थलों को निशाना बना रहे हैं। ये किसी से छिपा नहीं कि इससे हालात कभी भी बिगड़ सकते हैं।
और अब आज़ादी के वर्षों बाद यहाँ Gyanvapi, मथुरा, ताजमहल व अन्य और स्थलों के मामलों की भी आड़ में जिस प्रकार से षड्यंत्र के तहत लोगों की धार्मिक भावनाओं को भड़काया जा रहा है, तो इससे अपना देश मजबूत नहीं बल्कि कमजोर ही होगा। इस ओर भी BJP को ध्यान देने की जरूरत है। इसके साथ ही अब विशेषकर एक धर्म समुदाय से जुड़े स्थानों के नाम भी एक एक करके जो बदले जा रहे हैं, तो इससे अपने देश में शांति, सद्भाव व भाईचारा आदि नहीं बल्कि आपसी नफरत एवं द्वेष की भावना ही पैदा होगी।
ये तो हुई बयानों की बात। एक बात और जो सोशल मीडिया पर हो रही है, gyanvapi masjid के भीतर से जो मिला, जिसके लिए हम शब्द इस्तेमाल करते हैं कथित Shivling, क्योंकि ये माननीय कोर्ट को अभी तय करना है, अभी इस पर जिरह होनी है, विद्वानों की राय आनी है। उसके अनुक्रम में कई लोग तो उसके समर्थन में दलीलें दे रहे हैं और कई लोग उस तस्वीर को लेकर खिल्ली उड़ा रहे हैं। सबकी अपनी मर्जी, लेकिन इस क्रम में कई लोग Shivling और Shivling जैसे स्ट्रक्चर्स को लेकर भी मजाक बना रहे हैं। सोशल मीडिया पर तमाम बातें लिखी जा रही हैं जो कई लोगों की भावनाओं को आहत कर रही हैं। ये एक तरफ है बात कि सहिष्णुता असहिष्णुता की बहस कहीं है, ये एक तरफ बात है कि कोर्ट के फैसले में क्या आता है, लेकिन उसकी बिना पर बहुसंख्यक या अल्पसंख्यक की धार्मिक मान्यताओं का मजाक बनाना स्वीकार नहीं होना चाहिए किसी भी सभ्य समाज में।